असलाम अलेकम आप सबने फुटपॉल का मैच दरूर देखा होगा अगर आप अब्ज़र्फ करें तो एक फुटपॉल की टीम उसके सारे प्लेयर्स बॉल को लेके गोल पोस्ट की तरफ भागते हैं और गोल पोस्ट में जाके किक करके गोल कास्ट करने की कोशिश करते हैं इमेजन करें गोल पोस्ट दोनों गाइब कर दे तो प्लेयर्स को क्या पता चलेगा बॉल लेके किदर जाना है और कैसे गोल होगा और कैसे उनके पॉइंट्स बनेंगे और कैसे वो विन कर पाएंगे मैच को तो इसलिए आम जिंदगी में गई हमें चाहिए कि हम अपनी गोल पोस्ट बनाएं और उस पे फोकस्ट होके काम करें मिसाल के तौर पर गोल पोस्ट क्या है? तो इस सारे गोल्स की कैटेगरीज बनाके इसके आगे लिस्ट बनाएं कौन-कौन से गोल्स किस कैटेगरी के अंदर आप इस साल अचीव करना चाते हैं हर शक्स ने 2020 में अपने गोल्स की लिस्ट बना ही होगी I imagine that Most of the people don't even bother to make a list of their goals और क्रोना वाइरस ने आगे सारा change कर दिया पूरा perspective चेंज कर दिया पूरी दुनिया का मुल्क की गोल्स, कंपनी के गोल्स, individual गोल्स, सब तो चीजे चेंज होगी अब गोल पोस्ट इसका मतलब पहले आपकी यहां थी तो आप अपने उसको यहां रखना है चेंज करना है, आपने strategy चेंज करनी है अपने उन सारे goals को achieve करने के लिए आपने alternatives पे जाना है तो कब जा सकते हैं आप alternatives पे जब at least आपने first end पे goals बनाए होगे तो उसको achieve करने के लिए उसकता है आप अपनी timeline चेंज करे ज़ाधा time दे उसको हो सकता है आप strategy चेंज करें हो सकते हैं आप उसके लिए resources जो चाहिए थे वोई कठे करने के लिए different तरीके, innovative तरीके से आप उसको चीफ करने की पोशे तो eventually in any case, दुनिया में जो होता है हमारे control में नहीं है, लेकिन जो हम respond करते हैं problems के against वो हमारे control में है तो जैसे digital connections के उपर इतना depending करते थे हम लोग करोना की वज़े से घर बैठ के हम digitally लोगों से बात कर रहे हैं जादा बात कर रहे हैं तो यह important चीज़ है, innovations है, redirections है तो आप भी अपनी goals को थोड़ा सा revisit करें कि जैनुरी में बनाये थे करोना की वज़े से क्या उसमें changes आएंगी और कैसे उसको अचीव कर सकते हैं Secondly, strategy बनाए और make sure क्या वो सारे goals अचीव करते हैं I wish you all the best to achieve your goals in your life and please stay home, stay safe keep it up God bless you